परन्तु यदि प्रती धर्म करे ही नहीं तो न तो पती को धर्म का फल मिलेगा न पत्नी को अतर एक आदर्श नारी पत्नी को चाहिए अपने पती को धर्म में लगाए और अपने पती को धर्म में न लगाए तो कोई बात नहीं कम से कम पती जो धर्म में लगा है उस धर्म में लगे हुए पती को रोके नहीं, तब भी कल्यू की वह सती मानी जाए, रोके नहीं, तो सती ने बहुत सुंदर कहा, कि पती देव आप जाईए और इस पर जाके का दुख दूर किजिए, तब सुगदेव को स्वामे कहते हैं, उसी समय भगवान बोले नात, कहला स्वास लोग से उतर कर जहां पर समुद्र मंतन हो रहा था, समस्त देवता और असरों के साथ, गिरे हुए शिव जी समुद्र के तड़ पर आए, तता कर तली कृत्य व्यापी हाल हला हलम विशम, अब अब अक्षन महादेव कृप्या भूत भावन, शिव जी उस समंदर के तड़ पर पहुंचे और एक दर्शी से देख लिया, इस समुद्र में हला हल विश खोलने लगा है, और उसी समय शिव जी अपने दोनों हाथ अपनी अंजली को बांध कर विचार के लिए विचार कर लिए कि मैं विश को कैसे पिऊंगा, और शिव जी के मन में यह क्योंगा, फिर भी मुझे कुछ नहीं होगा, क्यों? अचारिगन कहते हैं, नाम प्रबाव, जान शिव नी को, काल कूट फल दिन अमी को, शिव जी को भगवान के नाम के उपर विश्वास था, कि मैं यदि हलाल विश भी भी लूँगा, फिर भी ये विश मेरा कुछ नही सकते रहता हूं, और वह मेड़ी होश रक्षा करें, मेरी अवश्व रक्षा करें, नंदी पुरान में वेद जी लिखते हैं, कि शिव जी ने विश पिया, फिर भी विश शिव जी का क्यों कुछ नहीं बिगाड बाया, तो नंदी पुराण में लिखा है जानाती राम नामस्तु परत्यम गिरिजापती ततो अंधन विज्ञानाती सत्यम सत्यम वचो ममः मैं सत्य कहता हूँ सत्य कहता हूँ वे विश शिवजी का कुछ नहीं बिगाड पाया क्यों क्योंकि शिव जी जानाती राम नामस्तू शिव जी भगवान राम के नाम की महिमा को जानते थे तो वक्तो उस समय शिव जी ने भगवान के उपर पूर्ण विश्वास था और दोनों अंजली हाथ में बांद ली और एक सेकेंड के लिए भगवान राम और कृष्ण का ध्यान कर लिया और उसी समय शिव जी ने अपना ऐसे हाथ बांदा समंदर का सारा विश्व जी की अंजली में आ गया और उसी समय रा बोलकर शिव जी ने अपना मुख खोला और वे विश शिव जी ने अपने गले में अड़वाया और म बोलकर शिव जी ने अपना मुख बंद कर लिया राम नाम के प्रवाव से वे विश शिव जी के अंदर गया परन्तु शिव जी का कुछ नहीं बिगाड पाया अधिश्य को विश्व जी का कुछ नहीं बिगाड़ पाए कि रा बोलकर वे मुझे और म बोलकर मुझे बंध कर लिया लेकिन फिर भी विश्व का कुछ प्रवाव शिव जी के उपर हुआ सुगदेव गोस्वामे कहते हैं तस्यापी दर्शयामास स्ववीर्य जल्म कलमश तस्यापी फिर भी उस विश का थोड़ा सा प्रभाव हुआ क्या प्रभाव हुआ यद चकार गले निलम तच्च सादोवी भूषणम सरोप्रतम वह विश जो था शिवजी ने अपने गले में अटवा लिया न तो शिवजी ने अपने पेट में लिया न तो शिवजी ने उस विश को बाहर उगला एक आचार्य ने बहुत सुंदर भाव बताया कि इस संसार में दुसरे लोगों की निन्दा, दुसरे लोगों की इर्षा जो है वो वीश के समान है जब किसी के द्वारा हम दुसरों की निन्दा सुनते हैं, इर्षा सुनते हैं तो उस निंदा और इशारुपी वीश को हमारे पेट में नहीं पचा लेना चाहिए पेट में पचा लेने का अर्थ क्या है हाँ तुम यदि बोल रहे हो ना तो वो प्रभु जी वैसे बुरे ही होंगे और अक्सर हम लोग ऐसा वीश पीने में बहुत इंट्रेस्ट रखते हैं कुछ लोग कहें के लाल गोईन प्रभू बोरियोली में बहुत अच्छी कथा कर रहे हैं तो तो कर रहे हैं उसमें कौन से बड़ी बात और नहीं वो कितना सुंदर गाते हैं कितना सुंदर उनकी वान कर रहे हैं तुम जानते हो लाल गोविन प्रभू पानी पूरी की लारी की उपर खड़े-खड़े पानी फूरी कार अच्छा तुरंत कान दूगुना हो जाएगा अच्छा और क्या कर रहे थे और बताओ दूसरों की बुराई सुने में कान दो तीन पचास गुना हो जाता और दूसरों की अच्छाई सुन तो दूसरों की बुराई दूसरों की निन्दा और इर्शा विश्च के समान है शिव जी ने जगत जनता को एक बहुत सुन्दर आच्रन सिखाया दूसरों की निंदा इर्शा करनी नहीं चाहिए और भूल से भी यदि किसी ने दूसरों की निंदा और इर्शा कर ली तो उस बात को पचाना नहीं चाहिए पेट में नहीं दालना चाहिए पेट में दालने का अर्थ हैं उसको स्विकार नहीं कर लेना चाहिए इतने बड़े महान चरीत्र को किसी थड़ क्लास के व्यक्ति के द्वारा बोलने पर तुरंत मान नहीं लेना चाहिए कि व्यक्ति इतना बुरा हो गाई संसार के लोग तुरंत उसे स्विकार कर लेते हैं तो शिवजी ने उस विश्द को पेट में नहीं लिया और उगला भी नहीं कुछ लोग इस निन्दा और इर्शा के विश्द को उसzeniu सुनते हैं और फिर उगलते रहते हैं दूसरों के सामने जानते हो फलाना ऐसा है फलानी एसी है ऐसा है वैसा है तो निंदा इर्षारुपी विश्च को उगलना भी नहीं चाहिए और निगलना भी नहीं चाहिए उसको कंट में दबा कर रख लेना चाहिए शिव जी ने यह अधर्श्था पिस और जब शिव जी ने इस विश्च को अपने गले में धारण किया सुगदेव गोस्वामें कहते हैं यह चकार गले निलम शिव जी का जो गला था विश्च के प्रवाव से नील वरन का हो गया परंतु नील वरन का गला हुआ तो शिव जी का जो आभुशन था शिव जी की जो सुंदरता थी वो और भी बढ़ गई सुगदेव गोस्वामें कहते हैं कि वो विश्च जो था शिव जी का एक आभुशन एक अलंकार बन गया और उस दिन से शिव जी का एक नाम हो गया निलकंट महादेव निलकंट महादेव की है यशो जना परमारादनम नमतद्वी पुरोश अस्या खिलात्मना जब शीव जी ने जनता के दुँख को दूर करने के लिए यह कृत्य किया शुगदेव गोस्वामी परसन्न हो गए और एक सिद्धानत दे दिया कि इस परकार तप्यंत लोक तापेन सादव प्राय शोजना इस जगत के सादु हूँ प्रायह दुसरों के दुख को दूर करने के लिए तप्यनते खुद तपते रहते हैं खुद जलते रहते हैं और खुद जलकर भी दुसरों के दुख को दूर करना ये कारिय जो है परम आराधनम तद्वी भगवान कृष्ण की परम आराधना परम भक्ति अतर संसार में किसी भी व्यक्ति को चाहिए शिव जी के तर बगवद भक्ति का प्रचार करते हुए लोगों के दुखों को दूर करें शिव जी ने जब विश्पिया और लोगों के दुख को दूर किया निशम्य कर्म तत्षम्भो देव देवेश मीडूश प्रजादाक्षा यनी ब्रह्मा वैकुन्ठच ससंशिरे बले शिव जी ने विश पिया और जगत के दुख को दूर किया ये सुनकर ब्रह्मा हित्यादी दक्ष प्रजापती सब लोग आकाश के मार्ग में आये और शिव जी की उपर फूलों की वृष्टी की और इस प्रकार प्रसकन्नम पिवत प्राणे यत किंची जूस मतत वृष्टी का ही विशो दद्यो दंद सुखाश ये परे अंत में सुगदेव गोस्वामी कहते हैं वीश पिते समय शिव जी की अंजली से वीश की कुछ बूंदे गिर गई और जो बूंदे गिर गई संसार के किसी बिच्छू ने ग्रहन किया सर्पो ने ग्रहन किया और जिन पशू ने उनको ग्रहन किया वे सब जहरिले हो गए इस प्रकार कहते हुए वेद व्याज जी इस अध्याई को समाप्त करते हैं समुत्र मंतन की कता को आगे बढ़ाते हुए अब शुकदेव को स्वामी कहते हैं पिते गरे व्रिशांकेन प्रितास्ते अमरदानवा शिव जी के विश्पी लेने के बाद सारा विग्न समाप्त हो गया समस्त देवता और असुर निश्चिन्त हो गए और फिर से जहां पर उद्यम प्रारम हुआ था उस समंदर के बीचो भी जाए मन्दार परवस समंदर में खड़ा है वासुकी नाग बैटे हैं और उस समय देवताओं ने पूछ का भाग पकड़ा असुर उने मुख का भाग पकड़ा और समुद्र मंतन प्रारम किया लेकिन अब तो देवताओं ने सोच लिया कि इतने इतने विगन आये और समंदर से कुछ निकल नहीं रहा है कथा का आज आठवा दिन आ गया तब क्या करेँ भगवान का नाम लेंगे तो तुरंत ये सब आभुशन निकलेंगे ये सब रत्न निकलेंगे इसलिए उस समय समस्त देवताओं भगवान का नाम गाते हुए समुद्र मंतन करने लगे आईए हमलोग भी वगवान का नाम गाते हुए करे ताकि आज ही समुद्र मंतन में समुद्र से आठ रत्न उत्पन हो और आठवे रत्न के रूप में जगत जन्नी माता लक्ष्मी यहाँ पर प्रकट हो और लक्ष्मी नारायन का विवाब हरे ख्रिशना हरे ख्रिशना खृष्णा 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 प्रेम से गाईए समस्त देव का लाम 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 ले वारे देखिए इस अंसार में जब हम लोग कर्म करते हैं तो कर्म करने से कर्म का बंदन लगता है और लेडी हमारे जीवन में पुर्व जन्म के हजारों प्रकार के बंदन लगे हुए हैं रोगों का बंदन, जन्म, मृत्व, जला, व्यादि का बंदन और यदि हम लोग फिर भी कर्म करते रहेंगे तो हमारे कर्म बंदन और बढ़ते जाएंगे यदि हमें कर्म बंदन से मुक्त होना है तो कर्म करते समय भगवान का नाम खाना चाहिए भगवान का नाम गाते हुए यदि हम हमारे जीवन के कर्म करते हैं आप चाहे घर में हो, स्कूल में हो, कॉलेज में हो, ऑफिस में हो बगवान के नाम का स्मरन करते हुए बगवान का नाम गाते हुए आप कर्म करो किसी भी प्रकार का कर्म बंदन नहीं लगेगा और बगवान की कृपा से बगवान का धाम प्राप्त हो जाए कृष्णा कृष्णा हरे राम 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 हरे हरे समुद्र Ethereum हो रहा है, समत्र समूद्र आंगो वित हो रहा है अरे राम, अरे राम, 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 अरे हाले उस अंसार में जो व्यक्ति बागवत के आश्रई में बागवत कता सुनते समय यदि भगवान का नाम गाता है उस व्यक्ति के रदेई के करोडो करोडो जन्म के बाप फाप उनके रदेई से भाग जाते हैं भगवत कता में हैं भगवान का नाम गाने से रदेई के पाप बाद जाते हैं इसलिए प्रेम से जीए Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 अभी भी सब लोग नहीं गा रहे हैं देखिए समुद्र मंधन करना है रत्नों को उद्पन करना और मैंने कहा था बागवत कता में जो लोग बागवान के नाम को गाते हैं उनके रदय के सारे पाप निकल जाते है और जो लोग नहीं गाते हैं उनका क्या होता है बागवत कता में भगवान का नाम गाने से करोडों जन्म के पाप रदई से निकल जाते हैं और जो नहीं गाते हैं उनके रदई में आकर बैड़ जाते हैं कम से कम आजू-बाजू वाले के पाप हमारे अंदर न आ जाए इसलिए तो गाई है पीते गरे वृशांगेन प्रीटास्ते मरदानवा ममंतो तरशा सिंधों अवुद्धानी शतो भवन बगवान का नाम नहते हुए जब देवताओं ने समुत्र मंतन किया तो इस समुत्र से एक दिव्यरत्त पन हुआ समुत्र में से बहुत सुन्दर काम देनु नाम की गाई उत्पन हुई और जैसे काम देनु गाई उत्पन हुई समस्त देवतार असूर प्रसंद्न हो गए परंदु भग तो असूरों का एक सुभाव था असूर जो होते हैं उसके रदे में अने को प्रकार की काम ना वासना होती है जैसे ही काम देनु गाई प्रकट हुई यह असूर लोग उस वासू की ना को छोड़कर दोड़कर सब काम देनु गाई के पास चले गए परंदु भगवान ने इंद्र को समझाया था पहले दिन की याद याद कीजिए भगवान विश्व ने कहा था असूर लोग बहुत मांगेंगे छीना जप्टी करेंगे लेकिन आप लोग बूल में भी मन से कामना उत्मन मत करना मैं वहाँ पर रहूंगा और सारा कारिया ठीक कराऊंगा तो देवता लोग इंद्र आदी सब वहाँ पर खड़े रहें असूर उने गाई को पगड़ लिया भगवान विष्णु उपर मंदार परवत की उपर अंपायर की रूप में बैठे थे बले गाई को छोड़ो चलो दूर खड़े रहे जाओ अब सब लोग भगवान को आदर भी करते थे क्योंकि इसी ने हमको जीवित किया इसी ने मंदार परवत को उठाया इसी ने हमको शक्ती दी इसलिए थोड़ा तो इसमें प्रभाव था भगवान ने का गाई को छोड़ो और सुनने का नहीं ये गाई हम रखेंगे भगवान ने का तुम लोग गाई का क्या सतो भवत पारी जात सुरलोक विभूशनम पूरय तर्थि नोयो तेरे केवल मनुष्य की नहीं स्वर्ग में रने वाले इस समस्त देवताओं की इचापुर्ण करने वाला उस समुत्र मंतन से छठे रत्म के रूप में पारिजात नाम का व्रुख्ष उत्पन हो गया जैसे यह पारिजात व्रुख्ष उत्पन हुआ देव असुरु को खोल राया बास बंद करो यह मंतन पर हम लोग आये समुत्र में से अमरित निकालने के लिए यह हाथी घोडा यह व्रुख्ष बस यह निकल लागा क्या यह हाथी घोडा और पेड़ी के लिए हम लोग आये अब पारिजात व्रुख्ष निकला और निकल करेए इसे घड़ा है असुर लोग लेने नहीं गए भगवान ने कहा ले लो बले हम तो इसको काटते हैं सुग्देव को स्वामी कहते हैं इस संसार में जो लोग व्रुख्ष को काटते हैं वो असुरो के जैसे हैं लेकिन यह लोग के अंदर बहुत टेम पर आये हो गया बोले यह हाथी घोड़े के लिए यहाँ पर आये थे यह तो हमारे घर पर भी था भगवान ने अंपायर के रुप में बैटे देखा असुरो आप ले लो बुले हमको नहीं चाहिए तब भगवान ने इंदर को इशारा किया यह असुर लोग इस वरुख्ष को इसलिए नहीं चाहे क्योंकि इसकी महिमा नहीं जानते थे सुगदेव को स्वामी कहते हैं पूरयत अर्थी नो योर थे सभी अर्थ को पुर्ण करने वाला यह कल्प वरुख्ष था और उदारन देते हुए कहते हैं शश्वत भूवी यथा भवान यह परिक्षित जिस प्रकार आप तक आप जब तक राजा रहे और आपने जैसे अपने प्रजाओ की इच्छा को पुर्ण किया उसी प्रकार यह वरुख्ष जिनके पास रहता है उनकी इच्छाओ को पुर कहने पर इंद्र ने वह वरुख्ष अपने स्वर्ग में जाकर लगा दिया देखिए देवताओ का सुबाव आगे चलकर एक कथा आती है कि सत्य भामा रुक्मनी के लिए भगवान इंद्र के पास यह वरुख्ष लेने गये लेकिन इंद्र ने नहीं दिया जिस भगवान क लोग अपने स्वर्ग में जाकर लगा दिये और अब तो यह क्रोध में थे कभी कभी कुछ लोग क्रोध में आकर ज्यादा काम कर लेते हैं तो क्रोध में आकर यह सारी महनत और शक्ति से समुद्र मंतन को फिर से प्रारम किये अरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 राम, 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 रा कत शायप सरोजाता निश्क कंख्य सुवासस रमन्य स्वर्गिनां बलगूने गतेली लावलो कने देवता और समुद्र और असुरों के समुद्र मंतन करने पर उस समुद्र में से सात्वे रत्न के रूप में बहुत सुन्दर सुन्दर अफ्सरा उत्पन होई और अफ्सरा के विशय में केते बहुत सुन्दर उनका शरीर था उनके शरीर के आंग अच्कियंत कोमल थे बहुत सुन्दर उन्होंने वस्त्र रारण किया था अलंकार रारण किया था और एशी अदभूत चाल वाली अपसरा वहां पर प्रकट हुई और समस्त असुर्गण अपने अपने वासुकी को छोड़ कर कि अपसरा के पांस दोड़ कर चले गए और सब लोग बाटन रंभा को तू रख ले और वर्वशी को में रख लेता हूं और सब लोग अपने अपने स्थान पर जाने लगे भगवानने का छोड़ो ए कहा लेकर जा रहे हो छोड़ो छोड़ो बले देखो प्रभू अब इसमे कोई दोराई नहीं है यह पेड़ जो था यह लोग ने रखा यह अपसरा आप हमारी हैं आप कुछ मत बोलना अब हम लोग के बीच में मत आना हम लोग अपसरा को हमारे ग स्वर्ग की देविया साड़ी पहनती है स्त्रियों का आभुषण मर्यादा है मर्यादा से युक्त स्त्री जितनी सुन्दर लगती है उतना मर्यादा को तोड़ने वाली इस्तरी अच्छी नहीं लगती खेर ये तो सिद्धान तने को है लेकिन ये सब अफसरा को पकड़ ली अब छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहे थे अशुर अशुर लोक में कभी इसी अफसराय देखी नहीं हुए भगवान ने का छोड़ो बोले नहीं छोड़े कि बोले छोड़कर दो मीट खड़े तो रहो कम से कम सीधा खड़ा रहना तो सिखो एक सेकेंड एक स्थान पर बैठ नहीं सकते हैं अशुर यह आशुरी वृत्ती हैं जिसके अंदर आशुरी गुरुण होते हैं तमोगुण होते हैं वो ठीक से बैठ नहीं सकते हैं धन्य हैं आप लोग का सत्व गुण दो दो तिन तिन घंटे तक एक स्थान पर बैठे रहते हो इतनी गर्मी में लेकिन कुछ लोग होते हैं जब से बैठने तब से हीलते रहते हैं कभी हैं मोर अपनी जितनी कला बदलता है वो सब कला बदल चुके हैं कुछ लोग और फिर भी ठख जाते हैं खड़े होकर बाहर चले जाते हैं यह आशुरी वृत्तिया आशुरी प्रभाव एक बार एक व्यक्ती आया और प्रबो जी को कहा प्रबो जी मुझे प्रवचन करना शिखा वो बोले तू तु तू तू बाद में सिखेगा पहले तीन घंटा एक स्थान पर कैसे बेठा जाता है वो सिखो सीधा नहीं खड़े रहते थे भगवाने का सीधे खड़े रहो अफसराओं को खड़ा रखा बोले ये अफसरा देवताओं की है बोले कैसे देवताओं ने वुरुक्ष रखा अब अफसरा हमारी है भगवाने का ध्यान से सुनो विश निकला शिवजी ने रखा गाय निकली ब्राम्मन ने रखा गोडा निकला आप ने रखा आथी निकला देवताओं ने रखा कोस्तुप मनी निकला तो में ने रखा अब चांस किसका था पहले गोड़ा निकला तो असुरों ने रखा, हाथी निकला तो देवताओं ने रखा, अब चांस किसका था, असुरों का था न, अब आपका चांस था, तो आपके चांस में वरुख्ष निकला, आपने पास कर दिया, आपका चांस नहीं चाहा, तो देवताओं के पास लगय इसलिए आपको चाहते तो विर्क्ष मिल जाता लेकिन आप नहीं चाहे इसलिए फोकट में बेश दिया अब ये अफसरा जो है देवताओ की हैं आप अफसरा देवताओ को दे दो असुरों ने गुप्तगु किया बोले देदो ना फिर युद्ध करके ले लेंगे सब को अमारे वश में कर लेंगे छोड़ो ऐसी अफसरा तो बहुत देखिये मिला नहीं तो अंगूर खटता है ऐसे करके अफसराओ को छोड़ दिया और सभी देवता और असुर फिर से लग सालो और असुर ने का अब जो आएगा वह हमारा बन जाएगा साथ रत्न निकल चुके हैं अब समंदर से आज कि दीन का आठ्वा रत्न निकलने जा रहा है आए वड़े प्रेम से शृतासि भगवान के नाम का किर्थन और में कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्ण अरे राम अरे राम अरे राम अरे राम अरे राम अरे कृष्णा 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 कृष् गुष्णा जिए इस तिए तूज स्थल्पाइज problema ततश या विर्भुत साक्षार श्री रमा भगवत्परा रंजयन्ति दिशह कान प्यान विद्धुद सोदा मनी यता उसी समय उस समुत्र से आठवे रत्न के रूप में समुत्र की पुत्री के रूप में समस्त दसो दिशाओं को जगमगाने वाली अपने तेज से सूर्य चंद्र की किरणों को फिकी करने वाली साक्षाज भगवान की निच्य पार्षद शी लक्ष्मी देवी उस समुत्र से प्रगड हो गए जैसे ही लक्ष्मी देवी प्रगड होई सुगदेव गोस्वामी केते हैं तस्याम चक्रूस प्रिहाम सर्वे असूरा सुर्मा नवार् रुपो दार्य वयो वर्णा महिमा शित्चे तसर्व जैसे ही देवी लक्ष्मी प्रगड होई देवी लक्ष्मी को देखकर वहाँ पर खड़े हुए समस्त लोग लक्ष्मी को प्राप्त करने की इच्छा करने लगे केवल समुत्र मंतन में भाग लेने वाले ही नहीं इस दुनिया में रहने वाले साव लोगों ने इच्छा किया के लक्ष्मी हमारे पांश आजाए बक्तों यतवी सब लोगों ने अलगअलग भाव में इच्छा रखी देवताओं ने लक्ष्मी को अपनी माँ समझ कर प्राप्त करने की चाकी मनुष्य ने लक्ष्मी को धन समझ कर प्राप्त करने की चाकी और असूरों ने लक्ष्मी को अपनी पत्नी बनाने की चाकी साब लोगों ने लक्ष्मी को अपना अपना बनाना चाहा लेकिन वक्तों उस समय लक्ष्मी ने किसको अपना बनाना चाहा ये प्रश्न खड़ा हुआ उसी समय देवी लक्ष्मी अपने हाथ में कमल का फूल लेकर बहुत सुन्दर वर्माला लेकर उस समस्तर देवता और असुरों के बीच में चल रही है शुकदेव को स्वामी कहता है कि देवी लक्ष्मी अपनी द्रश्टी से समस्तर देवता और असुरों को देख रही है और देवता और असुरों के साथ इस जगत के समस्तर जीवों को समस्तर महान महान लोगों की और द्रश्टी डाल रही है और देवी लक्ष्मी देखती जा रही है मेरे लिए मेरे योक्य इस समा में कोन अच्छा वर है जो वर कभी भी जीवन में न मरे जिस वर की उपस्तिती निरंटर है ये वावर में वरी शूं करो जे आज जन में नेकाल मरी जाई हुँ तो वर हुमारा गिरी धर गोपाल में तो तुमारो चुडलो यमर खई जाई मैं ऐसे वर के साथ विवाव करके क्या करूँ जो आज जनम लेता है और कल मर जाता है मैं विवाव करूँगी तो ऐसे वर के साथ जिसे में जन्म जन्मांतर के लिए अखंड सो भाक्यवति बन जाओं शिवावर ने वरी शों करो पुझे आज जनमे लेकाल मरी जाई मुझे पुर्ण रुप से सुखी रख सके जो कभी नुमर है अने को लोगों को इंद्र को देखा बली को देखा एक से एक व्यक्ति को देखते हुए लक्ष्मी जी आगे बढ़ रही है नुनम तपो यससे नम अन्यु निर्जयोग देवी लक्ष्मी ने देखा इस सवा में कुछ लोग बड़े तपस्वी हैं लेकिन क्रोथ के उपर अपना वर्ष नहीं है कुछ लोग के पास आयू है लेकिन उनकी सुन्दरता का कोई ठिकाना नहीं है याय अपनी को मनाना नहीं जानते हैं तो उनके वेश का कोई ठीकाना नहीं है UK अनरुनी कूँ लोगों को देवी लक्ष्मी ने देखा का लेकीन उस समय सबको देखते देखते देखती जब अंत में भगवान कर विश्णू बचे और विश्णु को देकर लेवी लक्षमी ने सोचा कि हाँ इस सवा में एक ऐसा व्यक्ति है जिसके गले में वर्माला दावतू लेकिन क्या करू जो व्यक्ति मुझे बहुत पसंद है वो मेरे सामने तक नहीं देख रहा है लेकिन फिर भी जगत पिता भगवान विश्णु को अपने पती के रुप में चयन करते हुए जगत चंदी माता लक्षमी आगे बढ़ी और अपने स्वयंबर माला को लेकर भगवान विश्णु के चरण में डाल दिया में तो के रूरे पाने तर संदिर शामनु रे तो के रूरे पाने रे क्रिष्णा रे क्रिष्णा रर्फैरे घरे नुये नानामनु मेला गुल फो पाने जरत्य पैरी अधानिना बगवान विष्णु को अपने पदी के रूप में चयन कर लिया गुदू बस आज लक्ष्मी और नारायन जी का विवा हुआ और लक्ष्मी नारायन के विवा के दिन हम सब आओ बगवान से प्रार्थना करें कि ये लक्ष्मी नारायन के द्रश्टी सदा सरवदा हमारे उपर बनी रहें बगवान नारायन की बक्ती प्राप्त हो और देवी लक्ष्म की क्रिबा प्राप्तों हो इसी आशा और अनुकम्पा के साथ हम हमारी वानी को यहां पर विरावन करते हैं में तो पेरूरे पाले तरसंदिर शाम मूरे में तो में तो पाने तर पेरे माही वैचती ते हूं तो पाने तर पेरे माही वैचती ते मारा कोरस मारा कोरस मारा कोरस ने लूटा की रिधारिये रे मावा धारिये रे जमेतों पेरूरे पाने तर संदिर शाम मूरे मेतो आज लक्षमी नाराण जी का विवा है आईए हम सब इनको आशिरवाद दे इनकी जोड़ी सलामत बनी रहे अरे कृष्णा हरे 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 क प्रारंब में बताया था हम सभी लक्ष्मी नारायन जी का दर्शन तो किये हैं और लक्ष्मी नारायन में आज उन्होंने हमारे उपर पूरी कृपा बरसा ही है लेकिन अभी कृपा का मुल भाग शेश है हम सभी को आज यहां दामोदर अश्टकम करना है आप सभी के लिए ए आज यह सीडी का आयो जंजो है हमारे परमस्नेही भक्त नील वसन प्रभू के द्वारा किया गया है क्योंकि आज नील वसन प्रभू के सुपुत्र चैतन्य का आज जन्म दिवस है तो मैं नील वसन प्रभू से विनंति करता हूं कि वे चैतन्य को यहां लेके आए और प्र सभी मुद्धित इस मिरों की पराप्त करेंगे इसमें बहुत ही शुनदर प्रभूजी के द्वारा वाचित जो भगवद गीता का कोर्स है इसकी पूरी रेकॉर्डिंग की गई है ये साथ दिन का भगवद गीता कोर्स है जिसको श्रवण करके हम भक्ती का जो प्रथम चरण है जिसमें भगवान ने अर्जुन को उपदेश दिया है कि इस प्रकार से हमें भक्ति जांट प्रकोंगu टॉन मुथा आज रखो यशोदावियो लूख लाधव मानं परामिष्ट मात्यांत तोद्रुच गोप्यान यशोदावियो लूख लाधव मानं परामिष्ट मात्यांत तोद्रुच गोप्यान रुदन्त मोहुरनेत्र युगमम्रुजन्तम कराम्भुज युगमेन साथकनेत्रम मुहुरुदन्तम मोहुरनेत्रम युगमम्रुजन्तम कराम्भुज युगमेन साथकनेत्रम मुहुश्वाशकंपात्री रेखात्कंथ स्थित ग्रिवदामोक्दरम्भक्ति बदम मुहुश्वाशकंपात्रि रेखात्कंथ स्थित ग्रिवदाम् पिति धिक्स्वलीला भी रानन्द कुंडे स्वगुशं निमाजंत पाथ्य पयंतं तदी ये शीतागे शू भक्ते जितर्वं उनह प्रिमतास्तं शतावृति बंदे वरम्देव मोक्षम नाक्षाव दिम्भा नचान्य विनेहं परेशाद पीहं। इदम् तेव पुर्नातन गुपाल बालं सदा में मनस्य वीरास्तां की मन्यें। इदम् ते मोखा मोज मत्यंत नीले वितं कुंत लेष्णी गत्रक्तिश गोथ्या। मुहु सुम्भितं विंब रक्ता धरम्में मनस्य वीरास्तां मालक्षम नावे। नमो देवतामोध रानन्त विष्णो प्रसीध प्रबोदुक जलाबिमः। कृपाद्रिष्टि विष्ट्याति दिनम् बतानूं। ब्रिहान शर्मामध्यक्ते भक्षे द्रिश्ण। कुबे रात्म जोबत दमृत्य वयद्वत वयामोचीतों बक्ती भाजो कृतोच। पथा प्रेम बक्तीम स्वर्कामें प्रयच्छ। नमोक्षे ग्रहों में स्तित्यामोधरेह। नमस्तित दामें पूरदित दामें तवदियो दरायात विश्व स्यदामें। नमोरादिकाये तवदिया प्रियाए। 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 नमोरादिकाये तवदियाए। नमोरादिकाये तवदियाए। नमोरादिकाये तवे प्रियाएं। कृष्णा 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 अठेशक था ह Rub Shawn मिस्दाशक शखलुव 92 आरे यूछ शक्रही किष्नाást मिद्य के दिख्ष के शांए यूग के का शांए यूग कस्टिक शगत्तन के काट्यव शहाथ हरे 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 किसना Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare